जय बजरंग बली दोस्तों, अगर कुंडली में मंगल की स्थिति कमजोर हो तो व्यक्ति को बेवजह किसी भी बात पर गुस्सा आने लगता है और उसका स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है। पीड़ित मंगल की वजह से जातक किसी भी नए काम की शुरुआत नहीं कर पाता है। उसे हर काम में असफलता ही मिलती है।
मंगल की स्थिति खराब होने से वैवाहिक जीवन में समस्या होने के साथ साथ शारीरिक और मानसिक बीमारियों का सामना करना पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुंडली में मौजूद हर एक ग्रह का अपना एक स्थान और लाभ होता है, लेकिन अगर इनमें से किसी एक ग्रह की भी दशा खराब हो जाए तो व्यक्ति को कई तरह की शारीरिक, मानसिक और आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसी तरह अगर किसी जातक की कुंडली में मंगल की दशा खराब है तो इसे मंगल दोष या फिर मांगलिक दोष के नाम से जाना जाता है। इसके कारण कर्ज का बोझ बढ़ जाता है। इसके अलावा प्रॉपर्टी संबंधी कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं कि कुंडली में मंगल दोष कैसे बनता है, इसके लक्षण और कैसे करें बचाव। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब कुंडली में किसी ग्रह की स्थिति खराब होती है तो वह संकेत देना शुरू कर देते हैं, जिन्हें पहचान कर आप कुछ उपाय कर सकते हैं। इसी तरह मंगल ग्रह की स्थिति कुंडली में खराब होने पर वह कई तरह के संकेत देना शुरू कर देता है। आइए जानते हैं इन लक्षणों के बारे में। मंगल की स्थिति खराब होने के कारण जातक को अधिक गुस्सा आता है। इसके साथ ही उसकी किसी भी अन्य व्यक्ति से जल्दी बनती नहीं है। जब मंगल कुंडली में द्वादश भाव में होता है तो व्यक्ति की विवाह में कई तरह की मुश्किल आती है। मंगल दोष के कारण संतान प्राप्ति में भी दिक्कत आने लगती है। कुंडली में मंगल दोष होने से बड़े भाई से किसी न किसी कारण लड़ाई होती रहती है। कुंडली में मंगल की स्थिति खराब होने से जातक को आंखों से संबंधी समस्याओं के अलावा उच्च रक्तचाप, फोड़े फुंसी, लीवर, किडनी संबंधी कई कई शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। मंगल दोष के कारण कोर्ट कचहरी के मामलों में अधिक फंसे रहते हैं। मंगल दोष होने के कारण जातक को रक्त संबंधी किसी न किसी बीमारी का सामना करना पड़ता है। अगर मंगल अष्टम भाव में होता है तो वैवाहिक जीवन में खटास बनी रहती है। आइए दोस्तों अब जानते हैं कि कुंडली में मंगल ग्रह को मजबूत करने के क्या उपाय है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर कुंडली में मंगल की स्थिति खराब है तो इसके लिए हर मंगलवार और शनिवार के दिन भगवान हनुमान जी की पूजा करना लाभकारी होगा। नियमित रूप से हनुमान चालीसा, सुंदरकांड और बजरंग बाण का पाठ करें।
इससे भी काफी हद तक मंगल दोष से राहत मिलेगी। मंगल दोष के दुष्प्रभाव को कम करने के लिए लाल रंग के कपड़े में थोड़ा सा सौंफ बांध लें और इसे अपने बेडरूम में किसी जगह रख दें। मंगल दोष से राहत पाने के लिए दान जरूर करना चाहिए। इसलिए गेहूं, लाल रंग के वस्त्र, गुड़, तांबा, घी, शक्कर, मसूर की दाल आदि का दान करना चाहिए। मंगल दोष होने के कारण शादी में अड़चन आती है। इसे मांगलिक दोष के नाम से जानते हैं। इस समस्या से निजात पाने के लिए मंगलवार के दिन भगवान हनुमान की विधिवत तरीके से पूजा अर्चना करें। हनुमान जी को लाल रंग का सिंदूर चढ़ाएं। ऐसा 21 मंगलवार लगातार करें। इस उपाय से मंगल का प्रभाव खत्म हो जाएगा और बहुत जल्द शादी हो जाएगी। कुंडली के मंगल दोष को दूर करने के लिए मंगलवार का व्रत बहुत ही सिद्ध उपाय है, जिसे आप किसी भी मास के शुक्ल पक्ष के मंगलवार के दिन शुरू कर सकते हैं। हिंदू मान्यता के अनुसार 28 मंगलवार व्रत रखने से साधक की बड़ी से बड़ी मनोकामना पूरी होती है। यदि आपकी कुंडली में मंगल दोष है और उसके चलते आने वाली बाधाओं से परेशान हैं तो उससे बचने के लिए मंगलवार के दिन मसूर दाल, शहद या सिंदूर बहते हुए पानी में प्रवाहित करें या फिर किसी मंदिर के पुजारी को दान करें। यदि आपकी कुंडली में मंगल ग्रह कमजोर हैं और आपको उसके कारण जीवन में तमाम तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो आपको मंगलवार के दिन लाल रंग के कपड़े पहनने चाहिए और ऐसा करना संभव न हो तो आप लाल रंग रुमाल और लाल रंग के अंडरगारमेंट्स का उपयोग जरूर करें। बहुत जल्द लाभ मिलेगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय हनुमान, जय बजरंगबली जरूर लिखें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।